नमस्कार, आज का वीडियो है एक सफल निवेशक, एक अच्छा निवेशक, एक सक्सेसफुल investor बनने के लिए क्या हमें अवॉइड करना है। तो क्या बड़ी Investment Mistakes हैं, क्या ऐसी खामियां हैं जो इन्वेस्टर्स को पीछे रखती हैं, उनको कैसे हमने पार करना है, वो आज हम डिस्कस करेंगे। शुरुआत करता हूं एक कहानी से। 1999 की बात है। एक गैराज से एक ई कॉमर्स कंपनी अपना काम शुरू कर रही थी। वहां पे छोटा सा एक उनका आउटफिट था। गोल्डमैन सैक्स का प्राइवेट इक्विटी फंड उनको मिलने गया उस कंपनी को चाइना के एक कोने में। उस कंपनी ने बोला 50% आप हमारा स्टॉक ले लीजिए, $5 मिलियन हमें दे दीजिए। गोल्डमैन सैक्स के जो वहां पे फंड मैनेजर थे उन्होंने कहा नहीं बाबा, 5 मिलियन तो बहुत ज्यादा है, हम आपको $3 मिलियन दे सकते हैं। तो वो $3 मिलियन गोल्डमैन सैक्स ने 1999 में उस कंपनी में डाला। 2004 में उस स्टेक की कीमत $22 मिलियन हो गई थी। तो गोल्डमैन सैक्स के जो प्रवक्ता थे उन्होंने कहा ये तो बहुत अच्छा रिटर्न मिल गया हमें, 3 मिलियन का 22 मिलियन हो गया 5 साल में, केवल 7 गुना से ज्यादा रिटर्न, 700%। बोला अभी इसको बेच दो। तो 2004 में उन्होंने वो स्टेक बेच दिया $22 मिलियन में। बहुत अच्छा, सबकी प्रमोशन हुई, सबको अच्छे बोनस मिल गए। पता चला 2009 तक आते आते, 2019 तक आते आते वो स्टॉक की कीमत, अगर वो उन्होंने होल्ड किया होता वो स्टेक अपना उस स्टॉक में, तो पूरे गोल्डमैन की मार्केट कैपिटलाइजेशन से लगभग 2 गुना ज्यादा वो स्टॉक वैल्यू होता। तो अगर गोल्डमैन सैक्स आज के दिन में भी देखिए तो गोल्डमैन सैक्स लगभग 120-130 बिलियन डॉलर की कंपनी है। वो जो स्टेक था आज के गिरे हुए चाइना के माहौल में भी वो 200 बिलियन डॉलर का स्टेक होता। तो लगभग 2 गुना गोल्डमैन सैक्स की मार्केट कैप वो पहुंचा। ये कौन सी कंपनी थी? ये कंपनी थी अलीबाबा, जो लगभग 650 बिलियन डॉलर भी पहुंची। उसके बाद जब चाइना का क्रैकडाउन आया तो लगभग 55% डाउन है। बट आज भी अगर आप उसका वैल्यूएशन करें सम ऑफ the parts पे, तो अगर उसका ई कॉमर्स देखें, उसका क्लाउड बिजनेस देखें और उसका जो फाइनेंशियल बिजनेस है एंड फाइनेंशियल का, तीनों मिला के देखें तो बहुत अंडर वैल्यूड कंपनी है।
अगर आप जस्ट ये कहानी समझने के लिए 2019 का ले लें नंबर, तो 200 बिलियन डॉलर गोल्डमैन सैक्स के बन गए होते अगर वो इसमें निवेशित रहते और 22 मिलियन में नहीं निकलते। 22 मिलियन बहुत अच्छा रिटर्न था, 700% रिटर्न था, 7 टाइम पैसा बन गया 5 साल में, बहुत अच्छा उस टाइम पे रिटर्न था। स्पेशली देखिए .com चल रहा था जब 2000 में इतना बुरी तरह नैस्डैक गिरा था, तो उस टाइम पे इस तरह का रिटर्न बनाना बहुत ही बढ़िया था गोल्डमैन के लिए और उन सब फंड मैनेजर्स के लिए। बट अब with the benefit of hindsight, जब हमें टाइम मिल गया है देखने का, हम कह सकते हैं कि अगर बने रहते तो और बेहतर होता। तो ये सबसे बड़ा एक लेसन है इन्वेस्टर्स के लिए, जो मैं कहता हूँ क्वालिटी कंपनी पकड़िए। तो जैसे warren buffett ने कहा है, उनसे पूछा गया आपका investment होराइजन क्या है, आपका फेवरेट investment होराइजन क्या है, उन्होंने कहा फॉरएवर। अगर कंपनी अच्छी है और कंपनी अच्छा प्रदर्शन करती जा रही है तो उसे हमेशा के लिए होल्ड करिए। तो ओवरऑल अगर आप देखें, बहुत अच्छी एक जो चीज भारत में हुई पिछले 1.5 साल में कि लगभग हमारे जहां 4 लाख अकाउंट खुलते थे महीने के डीमैट अकाउंट, अब इस साल 2021 में 26 लाख अकाउंट खुलने लग गए। और जहां एनएसई में जो इन्वेस्टर्स, निवेशक की संख्या 1 करोड़ के करीब थी, वो अब 3 करोड़ तक पहुंच गई। तो एक investor जनरेशन भारत में क्रिएट हो गई पिछले 1.5 साल में, इस महामारी के चलते, इस कोविड पैंडेमिक के चलते, जो जिस तरह से निवेशक भारतीय Markets में आए हैं, हमने एक investor जनरेशन को जन्म दे दिया है। और ये बहुत अच्छा है एक तरह से कि अब लगभग 7% भारतीय स्टॉक मार्केट में निवेशित हैं किसी ना किसी जरिए से, म्यूचुअल फंड से या डायरेक्ट स्टॉक मार्केट में। फिर भी आप देखें तो 93% भारतीय स्टॉक मार्केट में पैसे नहीं डाल रहे आज के दिन में भी। स्टॉक मार्केट का मार्केट कैप देखें तो लगभग 270 लाख करोड़ है। हमारा जीडीपी से 1.25 गुना है वो, बट सामने उसके अगर आप देखें तो हमारा बैंक डिपॉजिट जो है 160 लाख करोड़, 170 लाख करोड़ के बीच में, वो भी काफी है। और उस बैंक डिपॉजिट पे अगर आप 5% रिटर्न ले रहे हैं और 5% आपको inflation है, तो आपका 0% रिटर्न हुआ। और अगर आप 20% टैक्स ब्रैकेट में भी हैं तो आपका -1% रिटर्न आ रहा है। तो लगभग 160 लाख करोड़ 160 लाख करोड़ के फिक्स्ड डिपॉजिट पे रियल इंटरेस्ट रेट -1 आ रहा है। और ये सबसे पहली चीज आज कहना चाहूंगा कि आप ये नहीं कह सकते भाई हम तो रिस्क नहीं लेते। जो 93% भारतीय निवेश नहीं करते वो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। हो सकता है इसमें से 50% ऐसे हैं जो निवेश नहीं कर पा रहे, जिनको एक्सेस नहीं है, उनको छोड़ दीजिए। बट ये 7% भारतीय बहुत आसानी से हम 15 से 20% पॉपुलेशन को ला सकते हैं स्टॉक मार्केट में, म्यूचुअल फंड में, और उन सब को समृद्ध बना सकते हैं, उन सब को प्रॉस्पेरस बना सकते हैं। तो ये नहीं कहना कि मैं रिस्क नहीं लेता हूं, क्योंकि अगर आप पॉजिटिव रिटर्न नहीं बना रहे, जो आप फिक्स्ड डिपॉजिट पे आज के दिन में 5% पे आप नेगेटिव रिटर्न बना रहे हैं, अगर आप पॉजिटिव रिटर्न नहीं बना रहे, inflation से ज्यादा की रिटर्न और inflation के बाद टैक्स कट के ज्यादा की रिटर्न नहीं बना रहे, तो आपके पैसे खत्म होते जा रहे हैं, आपका बाइंग पावर कम हो रहा है। क्योंकि 5% inflation में 14 सालों में जो आज 100 रुपए की चीज आपको मिलती है वो 200 रुपए की मिलेगी। कीमतें बढ़ जाती हैं, inflation आ जाती है। तो पहला सबसे बड़ा जो आप मिस्टेक कर सकते हैं investor के तौर पे कि मार्केट में शुरुआत ही ना करें। शुरुआत करनी है कल सवेरे से ही शुरू करिए, बेशक 500 रुपए डालिए, 1000 रुपए डालिए, 5000 रुपए डालिए, बस शुरुआत करिए। दूसरा है कंटिन्यू करते रहना, मार्केट से बाहर नहीं निकलना। हमने देखा है कि एसेट एलोकेशन से ही सबसे ज्यादा पैसे बनते हैं। एक बहुत सारी स्टडीज की गई, नोबेल प्राइज इकोनॉमिस्ट की भी स्टडीज हैं, उन्होंने देखा भाई क्या क्या फैक्टर्स हैं जो स्टॉक मार्केट की रिटर्न डिटरमिन करते हैं और investor की रिटर्न डिटरमिन करते हैं। और अंत में उन्होंने यही देखा कि तीन मुख्य कारण हैं। एसेट एलोकेशन, मतलब 100 रुपए में से आप स्टॉक में कितना डालेंगे, फिक्स्ड डिपॉजिट फिक्स इनकम में कितना डालेंगे, सोने में कितना डालेंगे, बाकी एसेट्स में कितना डालेंगे। तो एलोकेट कैसे करेंगे आप एसेट एलोकेशन अपना। दूसरा है स्टॉक सिलेक्शन, तो जो आप इक्विटीज में आ रहे हैं उसका स्टॉक सिलेक्शन। तीसरा मार्केट टाइमिंग। और एक ये येल के एंडोमेंट, येल यूनिवर्सिटी के एंडोमेंट हेड थे डेविड स्वेंसन, इसी साल मई में कैंसर के कारण उनका स्वर्गवास हुआ। बहुत एक प्रख्यात investor थे। येल का एंडोमेंट उन्होंने चलाया, 35 बिलियन डॉलर का वो फंड चलाते थे येल यूनिवर्सिटी के लिए। और उन्होंने यही दिखाया, बहुत सारे स्टडीज निकाल के, एक किताब है उनकी इस पे पूरी, उन्होंने यही दिखाया, देखिए आपके इख्तियार में स्टॉक सिलेक्शन नहीं है, स्टॉक सिलेक्शन करना बहुत मुश्किल है। आपके इख्तियार में मार्केट टाइमिंग नहीं है, मार्केट टाइमिंग कोई भी नहीं कर पाता कंसिस्टेंटली अच्छी तरह से। सिर्फ बाद में हम देखते हैं कि भाई गोल्डमैन को नहीं बेचना चाहिए था। वहां 2004 में .com crash हुआ हुआ है, सितंबर 11 हुआ है यूएस में, सब चीजें गड़बड़ हो रही हैं, वहां पे 7 गुना पैसे बनाना तब तो बहुत अच्छा लगा। बट 2020 में बैठे हुए आप सोच सकते हैं कि यहाँ तो 200 बिलियन डॉलर बन जाते, आपने 22 मिलियन में बेच दिया। तो मार्केट में रहना है। एसेट एलोकेशन से 92% जो वेरिएशन है पोर्टफोलियो का, 92% एक्सप्लेन होता है एसेट एलोकेशन से। आपके कंट्रोल में केवल और केवल एसेट एलोकेशन है। स्टॉक सिलेक्शन आप सोचते हैं कंट्रोल में है, बट हम कर नहीं पाते हैं, बहुत मुश्किल है। वो 1% investor है जो अच्छी तरह से स्टॉक सिलेक्शन कर पाएंगे, हमारे लिए मुश्किल है। और तीसरा, मार्केट टाइमिंग तो कोई भी नहीं कर पाता, सब जूझते हैं और सब मिस्टेक्स करते हैं। तो क्या हमने बोला, शुरुआत करिए जरूर, आज ही शुरू करिए। दूसरा, मार्केट में बने रहिए, क्योंकि जो रिसर्च ने दिखाया है कि अगर आप कुछ दिन भी 20 साल 30 साल में अगर आप 20 दिन 30 दिन भी मार्केट से बाहर थे, जो चुनिंदा दिन थे मार्केट के, अगर आप मार्केट में निवेशित नहीं थे तो आपके टोटल रिटर्न्स का बहुत बड़ा अंश निकल जाता है। इनफैक्ट ये स्टडी की बेन कार्लसन है, जिन्होंने बहुत अच्छी किताबें लिखी हैं। उन्होंने एक स्टडी की कि 1929 में कोई डालता पैसे, फिर 1987 में मार्केट गिरने से पहले 40% मार्केट गिर गया, फिर 2000 में .com crash से पहले फिर 38% मार्केट गिरा, फिर 2007-8 2008 में जब ग्रेट फाइनेंशियल क्राइसिस आया उसके एक दिन पहले, तो सबसे बुरे वक्त में भी कोई डालता मार्केट में पैसे तो भी उसके रिटर्न्स बहुत अच्छे होते। ये मैं एक पूरा वीडियो करूंगा, बहुत अच्छी इनकी स्टडी है, हर निवेशक के लिए ये बहुत जरूरी है ये स्टडी को देखना।
बट मेन निष्कर्ष क्या है कि शुरू करिए और बने रहिए, कंटिन्यू करते रहिए। अगर आप निकलते हैं मार्केट से, मार्केट टाइमिंग करते हैं, तो फिर आपके रिटर्न्स कम हो जाते हैं, क्योंकि आप अपसाइड मिस कर जाएंगे। ठीक है, कभी कभी आप डाउनसाइड कैच कर लेंगे, बट उसमें क्या होगा, जब मार्केट टर्न करेगा, जैसे 23 मार्च 2020 को जो लोग निकल चुके थे मार्केट से, उनके लिए लौट के आना बहुत मुश्किल था। वो जब तक लौटे जून, जुलाई, अगस्त तक। आप पिछले साल 2020 के आंकड़े देखिए, म्यूचुअल फंड के आंकड़े नेगेटिव चल रहे थे। FIs ने खरीदा बट म्यूचुअल फंड से निकल रहा था। और म्यूचुअल फंड क्यों निकल रहा था? क्योंकि आम निवेशक म्यूचुअल फंड से पैसा निकाल रहे थे घबराहट में। तो तीसरा क्या सीख है कि मार्केट चलता है ग्रीड और फियर में, मार्केट चलता है फाइट या फ्लाइट में। तो ये अगर आप इंसान की उम्र पूरा जब से धरती पे ह्यूमैनिटी है उसको 24 घंटे अगर हम सोचें कि जब पहले से आदि मानव से लेके अभी तक 24 घंटे बीते हैं, तो स्टॉक मार्केट केवल 6 सेकंड के लिए रहा है। तो हमारा ब्रेन वायर्ड नहीं है, हमारे ब्रेन में ये क्षमता नहीं है कि ये ग्रीड और फियर जो मार्केट को घेरते हैं उससे हम निकल पाए। उसका एक ही तोड़ है कि लंबी अवधि के लिए डाइवर्सिफाइड एक पोर्टफोलियो में बने रहें और मार्केट नॉइज को इग्नोर करते रहें। उसके लिए बहुत कलेजा चाहिए, उसके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग हार्ट चाहिए, बट वही एक तरीका है। अगर आप अप्स एंड डाउन्स में बने रहेंगे मार्केट में, लंबी अवधि के लिए पैसा बना लेंगे। अधिकतर निवेशक क्या करते हैं, जब मार्केट गिरते हैं निकल जाते हैं, और जब मार्केट बढ़ते हैं यूफोरिया में, तब वो पैसे डालते हैं। तो ये हम कहते हैं कि बाय लो सेल हाई करिए, कम कीमत पे खरीदिए और बड़ी कीमत पे बेचिए। वो उसका उल्टा करते हैं कि बाय हाई और सेल लो। वो मैंने आपको पिछले वीडियो में जो अपना एक कहानी का वीडियो था वो जरूर देखिए, उसमें आपको समझाया था CGM fund की कहानी, coffecan investor की कहानी और डेलबार स्टडी जो हर साल वो निकालते हैं। वो स्टडी मैं एक मिनट में आपको फिर बता देता हूँ, बट वो एक कहानी का वीडियो जरूर देखिए, वो ट्रांसफॉर्मेटिव वीडियो है। तो डेलबार स्टडी ने क्या दिखाया, अगर मार्केट 11% रिटर्न दे रहा है, स्टॉक्स के जो म्यूचुअल फंड है वो आपको 7-8% रिटर्न दे रहे हैं, उनकी आप औसतन एक्सपेंस रेशियो निकाल दीजिए तो वो 7-8% रिटर्न दे रहे हैं। बट आम निवेशक म्यूचुअल फंड में वो 4% बना रहे थे, क्योंकि जब भी मार्केट गिरते म्यूचुअल फंड वाले निकल जाते निवेशक, और जब मार्केट बढ़ते, जब बहुत हाई प्राइसेस हो जाती, तब कहते भाई ये मार्केट तो अब अगले साल बहुत अच्छे रिटर्न देने वाला है, फिर उस मार्केट में बहुत हाई लेवल्स पे आ जाते और फिर रहते नहीं। अगर उसमें भी रह जाते काफी टाइम के लिए उस मार्केट में तो अच्छा रहता, बट वो रहते नहीं। तो क्या क्या सीखा अभी तक? शुरुआत करिए, बने रहिए। ग्रीड एंड फियर है, ब्रेन वायर्ड नहीं है इससे जूझने के लिए। इसका तोड़ यही है कि डाइवर्सिफाइड लॉन्ग टर्म और इग्नोरिंग the noise का पोर्टफोलियो बनाते रहिए। छठी बात जो कहूंगा कि एक्सपर्ट कोई नहीं है। फिडेलिटी के बहुत फेमस एक फंड मैनेजर रहे हैं Peter Lynch, उन पे भी मैं एक वीडियो करने वाला हूं, Peter Lynch की सीखें। 1977 से 1990 तक उन्होंने मैगिलन फंड चलाया फिडेलिटी का, जो 14 मिलियन से 18 बिलियन डॉलर तक उन्होंने पहुंचा दिया। और ये 13 साल में मार्केट से 10-12% प्रति साल वो बेटर परफॉर्मेंस करते रहे। हिस्टोरिक इनका परफॉर्मेंस है। इन्होंने यही कहा है, अब ये खुद अकाउंटिंग नहीं सीखे थे, एमबीए भी नहीं थे, बोले अगर आपको 4 साल चाहे चौथी कक्षा की मैथमेटिक्स आती है वो बहुत है। तो don't confuse brains with investments. IQ level का कोई ज्यादा भाग नहीं है आपके investment सक्सेस में। अगर आपका एवरेज आईक्यू भी है और चौथी कक्षा की आपको अगर मैथमेटिक्स आती है तो आप अच्छे निवेशक हो सकते हैं, बनिस्बत इसके कि आप पीएचडीज हैं। उन्होंने बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया कि अगर ये आईक्यू की बात थी या कंप्यूटिंग पावर की बात थी, फिर तो कंप्यूटर्स ही चला रहे होते फंड मैनेजर। आजकल हो रहा है कि काफी म्यूचुअल फंड्स विश्व भर में सॉफ्टवेयर प्रोफेशनल्स को हायर करते हैं क्योंकि क्वांट्स बहुत बढ़ गया है, तो फंड मैनेजर की जगह कंप्यूटर को रख रहे हैं जरूर, इतना कंप्यूटर की क्षमता आ गई है, बट जो आखिर का जो लास्ट माइल है वो तो आदमी ही कर सकते हैं, इंसान ही कर सकते हैं। तो और हमने देखा 1987 में प्रोग्राम ट्रेडिंग में किस तरह कंप्यूटर्स ने, जब मार्केट गिरना शुरू हुआ, कंप्यूटर से मार्केट इतना तबाही मचाई। 2008 में हमने यही देखा कि जो मार्क टू मार्केट मॉडल थे वो चलने बंद हो गए, सबके मॉडल इकट्ठे खराब हुए और फिर वो मार्क टू मॉडल बना दिया लोगों ने उसको, ताकि मार्क टू मार्केट ना करना पड़े, मार्क टू मॉडल बना दिया, सबके मॉडल फेल हो गए, सब कंप्यूटर फेल हो गए 2008 में जब इकट्ठा मार्केट गिरा। 2020 मार्च में किसी कंप्यूटर ने प्रिडिक्ट नहीं किया कि इस तरह का संक्रमण आने वाला है, बचाव रखिए। कोई क्वांट आपको निकाल नहीं पाया टाइम पे, उल्टा वो एक्सेलरेट हो गई। तो छठी बात क्या है कि कोई एक्सपर्ट नहीं है। ये मत सोचिए कि मैं एक्सपर्ट नहीं हूं। आप अगर ये इस मार्केट में खुले दिमाग से आए और अपना इमोशनल काबू रखें, साइकोलॉजी की तरफ से आप सुदृढ़ रहें कि मैं ऐसे बाय हाई सेल लो नहीं करूंगा, धीरे धीरे निवेश करता रहूंगा मार्केट में, धीरे धीरे हर महीने एक fixed income, fixed amount market में मैं डालता या डालती रहूंगी और बने रहूंगी। लॉन्ग टर्म के लिए मुझे wealth बनानी है तो आप निश्चित ही सक्सेसफुल होंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये पूरा मार्केट की हिस्ट्री यही दिखाती है। तो नो एक्सपर्ट्स, ये अगला है। अब थोड़ा पढ़ लेता हूं अपने नोट्स, इतनी सारी चीजें दिमाग में याद रखना मेरे लिए भी मुश्किल है। फिर एक और चीज आती है कि आप अपने गोल्स पे फोकस रखिए। गोल्स में क्या है, ये नहीं गोल हो सकता मुझे सबसे ज्यादा अमीर बनना है, मुझे भारत का warren buffett बनना है, वो सब अच्छे गोल्स हैं, बट गोल ऐसा है जो फाइनेंशियल गोल है। मुझे मकान खरीदना है, बच्चों की परवरिश के लिए पैसे जुटाने हैं, बच्चों को स्टार्ट देने के लिए लाइफ में पैसे, बच्चों की शादी के लिए मुझे पैसे जोड़ने हैं, अपनी रिटायरमेंट के लिए, अपने मेडिकल खर्चे के लिए पैसे रखने हैं, माँ बाप के लिए, माँ बाप के रिटायरमेंट के लिए पैसे जोड़ने हैं। ये फाइनेंशियल गोल्स हैं। तो उस फाइनेंशियल गोल्स के मुताबिक आप इन्वेस्ट करिए, ना कि ऐसा कि मुझे बहुत अमीर बनना है सबसे जल्दी। आठवीं बात है, ये getrich क्विक नहीं चलता है, ये पॉन्जी बन के रह जाता है या फिर धोखा हो जाता है मार्केट में। getrich स्लोली रखिए। अगर आपका investment पोर्टफोलियो बहुत बोरिंग है, धीरे धीरे चल रहा है, बहुत अच्छा है। अब देखिए, क्रिप्टो में बहुत लोगों के बहुत पैसे बने। मेरे 3 जानकार ऐसे हैं। एक बहुत अच्छा यंगस्टर है, 20-22 साल का होगा, उसने 30 लाख की गाड़ी खरीदी। मैंने पूछा भाई कहाँ से गाड़ी आई, बोले अंकल मैं क्रिप्टो में कर रहा था। एक हमारे जानकार हैं अंकल जी, जो रिटायर हुए गवर्नमेंट से, उनकी वाइफ है, नॉर्थ इंडिया में है, वो कुछ होटल वगैरह खरीद रहे थे, तो वैसी मुलाकात हुई। मैंने बोला बहुत अच्छे, कहाँ से इतना? बोले देखिए अब हमारे पास 40 बिटकॉइन हो गए, हमने कई सालों से खरीदे थे और कुछ निकाल के अब हम ये करें। तीसरा, एक दोस्त की लड़की मिली, छुट्टियों पे आई हुई थी, तो बोले अंकल मैंने जॉब छोड़ दिया। मैंने बोला क्यों, आप तो बड़े अच्छे जॉब में थे, बिग फोर में, क्या चल रहा है आपका? बोले मेरे 36 करोड़ बन गए क्रिप्टो में और मैंने अब लंदन में 5 प्रॉपर्टीज खरीद ली हैं जो मैं किराए पे डाल रही हूँ, और इन प्रॉपर्टीज के किराया बहुत है, मैं तो अब दुनिया भर घूमूंगी और investment करूंगी अपना। तो इस तरह से लोगों के पिछले 1.5 साल 2 साल में बहुत तगड़े पैसे बने हैं। बट ये आपने एक्स्ट्रापोलेट नहीं करना है। इनकी किस्मत अच्छी थी, अच्छे पैसे बन गए। ये मार्केट 100% फिर से नहीं देने वाला बहुत जल्दी में, या फिर बहुत गिरेगा तब जाके 100% देगा। यहां से 17,000 का मार्केट आपको 34,000 एक साल में नहीं दे सकता है। अगर आप उसका वैल्यूएशन भी देखें तो वैल्यूएशन अभी भी तंग है, बहुत ज्यादा वैल्यूएशन है, अर्निंग्स को बहुत हार्ड वर्क करना पड़ेगा। और इस तरह का मार्केट होता है ना, जब वो ऐसे रिटर्न दे देता है तो मतलब अगले कुछ साल के रिटर्न वो खा चुका है। तो जिसने अभी पचा लिया उसने पचा लिया, बट आगे चल के अर्निंग्स चाहिए होंगी। हो सकता है एक साल और 20, 22, 25%, 30% भी दे दे, ये कोई नहीं कह सकता। इसलिए मैं कहता हूँ टाइमिंग की कोशिश मत करिए। बट ये भी हो सकता है कि 30% माइनस आ जाए या 4-5 साल तक साइड में मार्केट आ जाए। 2000 में मुझे याद है John bogle, jackbogle जो कहते हैं vanguard के जो पूर्व चेयरमैन थे और index father of index investing हैं जो, उन्होंने कहा था कि मुझे नहीं लगता 10 साल तक ये अमेरिकन मार्केट अब रिटर्न देगा, अभी हो गया। और 10 साल तक उसने नहीं दिया। इनफैक्ट नैस्डैक ने 2000 के अपने जो चरम सीमा थी वहां तक पहुंचने के लिए 15 से 16 साल लगा दिए। jackbogle तो गुजर गए थे तब तक, बट मुझे उनकी बात याद है, सेमिनार में था मैं अमेरिका में जहां वो एड्रेस कर रहे थे, और ये बिल्कुल मतलब Markets ऐसे दौड़ रहे थे, सब कह रहे थे warren buffett खत्म है, उनके नेगेटिव रिटर्न्स हैं, ये .com ही है, हर महीने पैसा डबल होता है, इस तरह की बातचीत चल रही थी। और उस टाइम पे उन्होंने आके कहा 10 साल ये मार्केट रिटर्न नहीं देगा, और वही हुआ, 10-11 साल मार्केट ने रिटर्न नहीं दिया। तो मार्केट जब आपको इस तरह से कॉन्सेंट्रेटेड रिटर्न दे देता है, कुछ अगले सालों के रिटर्न दे देता है, बट ये कोई नहीं कह सकता आज बैठे हुए। 1997 में, 1997 में हॉवर्ड मार्क्स ने कहा था ये मार्केट ओवर वैल्यू हो गया है, वो 2000 मार्च तक मार्केट चलता रहा।
1996 में एलन ग्रीनस्पैन ने कहा था इरेशनल एक्सुबरेंस है, वो 4 साल और मार्केट इरेशनल एक्सुबरेंस में चल गया। तो यहां बैठे हुए, अब पिछले साल हॉवर्ड मार्क्स ने कहा कि मुझे वैल्यूएशन हाई लग रहे हैं, वहां से भी मार्केट 30% अप है। तो क्या हॉवर्ड मार्क्स गलत है? हॉवर्ड मार्क्स बूढ़े हो गए हैं, दिमाग नहीं चल रहा, ऐसा कुछ नहीं है। कोई टाइमिंग नहीं कर सकता, वो वेट करेंगे पेशेंटली, उनका तरीका है डिस्ट्रेस्ड एसेट खरीदने का, वो वेट करेंगे। आज के दिन में Warren Buffett 140 बिलियन डॉलर की कैश पे बैठे और मुझे बहुत बुरा लगता है टीवी पे लोग आके कहते हैं buffett खत्म है। सोशल मीडिया पे नौसिखिए जिन्होंने 1 करोड़ भी नहीं बनाया होगा जिंदगी में, वो Warren Buffett जिन्होंने 920 बिलियन की कंपनी खड़ी की हुई है, 650 बिलियन उनकी मार्केट कैप है, 920 बिलियन उनका एसेट बेस है कंपनी का। अगर वो .com valuation लगाएं उनको तो वो एक स्टॉक मार्केट ही बन जाए। 650 बिलियन की उनकी कंपनी की मार्केट कैप है, 140 बिलियन कैश में वो बैठे हैं। हाँ, लगता है कि 2 साल का बुल मार्केट क्या Warren Buffett मिस कर गए। 20% पिछले साल था, 21% इस साल मार्केट दे गया, तो 40% बन जाते इनके, 40 से 50 बिलियन डॉलर और बन जाते। ये कहना आसान है बाहर से, वहां पे बैठे हुए आपको जब लेना है डिसीजन, आप देखिए फरवरी में जिस तरह मार्केट गिरे, मई में गिरे, सितंबर में गिरे, नवंबर में गिरे, दिसंबर में गिरे। अब आप एक साल के बाद कह सकते हैं कि नहीं नहीं बने रहना चाहिए था। और वो यही कहते हैं आम निवेशक के लिए कि indexfund खरीदिए और लंबी अवधि तक बने रहिए। तो ये बिल्कुल मत करिए कि ये दिग्गज इन्वेस्टर्स हैं, इनकी भर्त्सना करनी, इनका हंसी मजाक उड़ाना, ये बिल्कुल पसंद नहीं है। और ये फिर हमारा 9वां नुस्खा है आज का कि सोशल मीडिया पे जो अनसर्टिफाइड लोग आपको एडवाइस कर रहे हैं, अब जैसे टिकटॉक तो बैन हो गया भारत में कि भाई ये ट्रेडिंग करिए, ये करिए, वो करिए, तो रेगुलेटर भी काम कर रहे हैं, बट हमें चौकन्ना रहना है। तो सोशल मीडिया से बच के रहिए। बहुत कम ऐसे हैंडल्स हैं या एडवाइजर्स हैं जो आपको सही एडवाइस दे रहे हैं। बेस्ट है आप खुद लर्निंग करिए, जितना पढ़ सकते हैं पढ़िए, जितना आप एक्सपीरियंस ले सकते हैं, क्योंकि हमारे पास क्या, ये मेरा 10वां नुस्खा है, क्या ऑप्शन है? या तो हम औरों के एक्सपीरियंस से सीखें, पढ़ के, सुन के, मिल के लोगों से, या फिर हम खुद सीखें। खुद सीखेंगे तो मार्केट बहुत बड़ी ट्यूशन लेता है।
हम सब, मैं 32 साल से मार्केट में हूँ, मैंने बहुत भारी ट्यूशनें दी हैं मार्केट को। हर्षद मेहता के टाइम से, भंसाली के टाइम CRB scam हुआ, केतन पारिख स्कैम हुआ, अब और जितने global मेल्टडाउन हुए, एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ, हर चीज में हर टाइम पे हमने ट्यूशन दी है मार्केट को सीखने के लिए। तो आज उसी ट्यूशन के बाद इतना हौसला है कि आपको कुछ आके बता सकूं। तो गुजारिश यही है कि खुद सीखिए, कोई एक्सपर्ट नहीं है, एक्सपर्ट्स भी गलतियां करते हैं। अब मुझे कभी एयरलाइन स्टॉक पसंद नहीं थे, क्योंकि एयरलाइन स्टॉक ऐसे हैं, हाई कैपिटल और हाईली रेगुलेटेड, फिर तेल की कीमत बहुत हाई लेवल है उनके टोटल कॉस्ट में, और फिर रिसेशनरी इंडस्ट्री या साइक्लिकल इंडस्ट्री हो जाती है, रिसेशन आता है, लोग बिजनेस ट्रैवल बंद हो जाता है, लोग छुट्टियों पे जाना बंद कर देते हैं, पहला वही कटौती होती है। अचंभा हुआ, Warren Buffett एयरलाइन स्टॉक्स में आ गए, बोले नहीं अब कुछ डिफरेंस है, और फिर मार्च में निकल गए। उन्होंने स्टॉप लॉस अपना लगाया और निकल गए, 400 मिलियन का लॉस भी हुआ। बट इससे ये नहीं है कि आपका रिस्पेक्ट कम हो जाता है। उन्होंने गलती मानी, हाँ मैं आया था इस इंडस्ट्री में, जिंदगी भर मैंने कहा एयरलाइंस is destructive, पूरा हिस्ट्री वही है, मुझे लगा कि मॉडल बदल गया है, बट ये कोविड ने तो बता दिया, मॉडल के तफाई उड़ा दिए बिल्कुल, और इसलिए मैं अब निकल रहा हूं, मैंने गलती की, मान लिया उन्होंने। तो हमें अगर ये सीख मिल जाए Warren Buffett से कि अच्छा देखिए इतने बड़े, सबसे बड़े निवेशक भी मानते हैं, तो इससे हमें ह्यूमिलिटी आती है और बहुत insights आ जाती हैं। फिर कहूंगा कि सिर्फ ओवर ट्रेडिंग तो मैंने पहले भी आपको सिखाया है, जेसन स्वाइग ने बहुत अच्छा एक कोट दिया कि मैंने दो बच्चों को हार्वर्ड में डाला अपनी ऑप्शन ट्रेडिंग से। बोले हो बट दुर्भाग्य वो बच्चे मेरे नहीं मेरे ब्रोकर के थे। अभी अच्छा हो गया डिस्काउंट ब्रोकर्स आ गए हैं, उन्होंने सब ब्रोकर्स की कमीशंस नीचे कर दी हैं। बट अगर आप देखें अपना जब कॉन्ट्रैक्ट आता है कितना आप भारत सरकार को दे रहे हैं, लगभग जितना हम लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से भारत सरकार को एक साल में दे रहे हैं, उससे ज्यादा हम एक्सचेंजेस को, सेबी को और एसटीटी के तौर पे भारत सरकार को दे रहे हैं। तो कॉस्ट तो है, ओवर ट्रेडिंग का कॉस्ट है। दूसरा, ओवर ट्रेडिंग के कारण लॉसेस होते हैं। शॉर्ट टर्म में टाइम कर पाना बहुत मुश्किल है। मैंने बहुत कम सक्सेसफुल ट्रेडर्स देखे हैं जिंदगी में, बहुत सारे हजारों की संख्या में सक्सेसफुल investor देखे हैं। तो investor बनिए। ट्रेडर अगर आप देखिए, आजकल हमारे टाइम पे बहुत मुश्किल था, हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं होती थी, हमारे पास कंप्यूटर मॉडल्स नहीं थे इतने अच्छे। तो अब आपके पास जो कंप्यूटिंग पावर है, जो टेक्निकल एनालिसिस है, जो सॉफ्टवेयर है, जो न्यूज़ लेटर्स हैं, वो बहुत अच्छी हैं।
ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया क्योंकि बहुत कुछ था, आज पूरा दिन लगा इसमें। 2 दिनों से ये मैं बना रहा था। कुछ लोगों ने कहा था कि इन्वेस्टर्स की मिस्टेक्स के बारे में बोलिए। मैंने बोला मिस्टेक्स के सिर्फ मिस्टेक्स ही नहीं, बट उसके तोड़ क्या है वो देता हूँ, सॉल्यूशंस देता हूँ। एक कहानी सुनाना चाहूंगा अंत में, Isaac Newton की कहानी है। दुनिया के सबसे मशहूर मैथमेटिशियन, दुनिया के सबसे बड़े आप कह लीजिए फिजिक्स के टीचर, जिन्होंने लॉ ऑफ ग्रेविटी ढूंढा, बहुत सारे उन्होंने इन्वेंशंस किए, डिस्कवरीज किए फिजिक्स में, मैथ्स में, एस्ट्रोनॉमी में। अब Isaac Newton 1719 में साउथ सी कंपनी एक शुरू हुई थी। साउथ सी कंपनी को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कॉन्ट्रैक्ट दिया कि साउथ अमेरिका को आप सप्लाई करेंगे अफ्रीका से स्लेव्स, और सारा जो ट्रेड रहेगा ब्रिटेन का साउथ अमेरिका के साथ वो आपके थ्रू ही जाएगा। अब ये साउथ सी कंपनी जो थी, बहुत सारे पॉलिटिशियन थे, मेंबरान थे पार्लियामेंट के, सब उसमें थे लोग। उन्होंने एक बबल क्रिएट कर दिया कि भाई हमें तो मोनोपोली मिल गई, ये कंपनी बहुत अच्छी करने वाली है। इतना कि ब्रिटिश गवर्नमेंट का वो जो भी लोन्स था वो भी वो उठा के लेने लग गए और लोगों को बोला कि देखिए आपने ब्रिटिश गवर्नमेंट के लोन के बॉन्ड्स हैं आपके पास, आप हमारे शेयर ले लीजिए इसके सामने और शेयर प्राइस बढ़ेगी, आपको तो कुछ प्रतिशत रिटर्न मिल रहा है गवर्नमेंट के बॉन्ड पे, ये शेयर्स आप खरीद लीजिए। तो Isaac Newton ने 1719 में ये स्टॉक मार्केट में करते थे निवेश, ज्यादातर इनका पैसा गवर्नमेंट बॉन्ड्स में ही था, बट स्टॉक मार्केट में भी रखते थे। 1719 में लगभग 100 पाउंड में ये साउथ सी कंपनी इन्होंने खरीदी, इसका शेयर्स खरीदे। वो बढ़ते बढ़ते जनवरी में फिर इनको कुछ चार्टर मिल गया, कुछ करते करते पीछे से ये बायबैक भी कर रहे थे अपने शेयर, लोगों को लोन्स भी दे रहे थे अपना ही शेयर चलाने के लिए। तो जो भी आप सोच लीजिए स्टॉक मार्केट में होता है वो सब यहाँ हो रहा था। तो अप्रैल में Isaac Newton ने बोला ये तो बहुत हो गया, तो लगभग ये इन्होंने बेचा $400 में, 400 पाउंड में। तो 100 का 400 हो गया, 20,000 पाउंड इनके बन गए, जो आज के दिन में लगभग 4 मिलियन पाउंड के बराबर है। एक आपको आइडिया देने के लिए, न्यूटन जो यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज में प्रोफेसर थे, उनकी सालाना तनख्वाह थी 100 पाउंड की। 100 पाउंड कमाने वाले व्यक्ति के 20,000 पाउंड बन गए थे। अप्रैल तो निकल गया, बट क्या हुआ, वो स्टॉक जो 100 से चला था जनवरी में 400 हो गया था, अगस्त तक 800 तक आ गया। न्यूटन ने बोला यार मेरा तो बहुत नुकसान हो गया। ये नहीं देखा कि 100 का 4 हो गया, ये देखते रहे कि यार 4 का 8 हो गया, डबल हो गया, फिर मेरा तो नुकसान हो गया। $800 पे, 800 पाउंड पे फिर से ये निवेशित हो गए। और वो 800 करते करते जब तक वो खरीदने गए पूरा 1000 तक भी खरीदा उन्होंने, एवरेज कॉस्ट उनकी 900 आई। और फिर स्पेन के साथ जंग चल रही थी, एकदम से किसी ने बोला यार पैसे निकाल लेते हैं थोड़े। जब कोई बेचने गया तो कोई बायर नहीं सामने, और जैसे क्लासिक बबल होता है, गिरते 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 वो 200 पाउंड पे फिर से आ गया। जो शुरुआती था प्राइस वहीं आ गया, 200 से 100 हो गया। और न्यूटन के सारे पैसे जो डाले हुए थे, लगभग सारे पैसे उसमें निकल गए। उन्होंने अपनी नीस को कहा कि मैं कैलकुलेट कर सकता हूं कि प्लैनेट्स का चलन, हेवनली बॉडीज का ट्रेजेक्टरी मैं कैलकुलेट कर सकता हूं, बट मैडनेस ऑफ क्राउड्स मैं नहीं देख सकता हूं। तो ये साउथ सी बबल की कहानी है, कभी शायद बात करेंगे इसमें। कहने की क्या आवश्यकता है इसमें, कोई एक्सपर्ट नहीं है, कोई आईक्यू का कोरिलेशन नहीं है। अगर आप ह्यूमिलिटी रखें, अगर आप सीखते जाएं, और अगर आपको मजा आता है स्टॉक मार्केट में सीखने का, मुझे तो बहुत मजा आता है, इसलिए मैं पढ़ता हूँ रोज, बहुत ज्यादा पढ़ता हूँ, क्योंकि नई नई चीजें सीखने को मिलती हैं। और जो पहले हमारे से पहले जिन्होंने पड़ाव रखे हैं उनकी बातें समझ के बहुत समझने को आता है। तो मैं यही कहूँगा, बहुत अच्छी ये लाइन है स्टॉक Markets की, अगर आप सीख लें। इसके प्रिंसिपल बहुत सिंपल हैं, अगर आप डिसिप्लिन्ड रहें, डाइवर्सिफाइड रहें और लॉन्ग टर्म ओरिएंटेशन रखें तो बहुत अच्छा आपको ये फाइनेंशियल फ्रीडम प्रदान कर सकता है। इस पे और बात करेंगे। अगर हो सके तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, ताकि नए वीडियो आएंगे तो आपको पता लग जाएगा। ज़रूर और बताएं कहाँ कहाँ पे और वीडियो बनाने हैं, मैं ज़रूर कोशिश करूँगा। स्टॉक मैं नहीं दूंगा आपको, स्टॉक आप खुद चुनिए और लोगों से पूछिए, एक अच्छे एडवाइज़र से पूछिए। मैं कभी आपको नहीं कह रहा हूँ स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना या किसी तरह का, ना मैं सेबी सर्टिफाइड हूँ, ना आपको कुछ बेचने की कोशिश कर रहा हूँ। केवल और केवल एजुकेशन के लिए आपको मैं कुछ इस तरह के insights देने की कोशिश कर रहा हूँ। बहुत अच्छा फीडबैक आप सबने दिया, उसके लिए बहुत शुक्रिया। और यही याद रखिए, न्यूटन हो या buffett हो या और कोई हो, सब एक्सपर्ट्स कुछ ना कुछ मिस्टेक्स करते हैं, बट उससे अगर हम उनके एक्सपीरियंस से सीख ले लें और अपना पोर्टफोलियो बनाएं और अपना पोर्टफोलियो चलाने का एक तरीका बना लें जो बहुत सिंपल है, तो हमारे लिए फाइनेंशियल